ओम शांति। आज 28 ग्यारह 2022 के बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, पढ़ाई अच्छी रीति पढ़कर उसका सबूत दो, सर्विस कर औरों को भी लायक बनाओ, तब ऊंच पद के अधिकारी बनेंगे। पढ़ाई अच्छी रीति पढ़कर उसका सबूत दो, सर्विस कर औरों को भी लायक बनाओ, तब ऊंच पद के अधिकारी बनेंगे। प्रश्न है, इस बेहद के स्कूल में वाह वाह किनों की होती है? उत्तर है, जो खुद अच्छी रीति पढ़ते हैं और दूसरों को आप समान बनाने की सेवा करते हैं, रूहानी कमाई में बिजी रहते हैं, सिर्फ दूसरों को देख खुश नहीं होते, लेकिन मात पिता समान सेवा कर उनके तख्त पर बैठते हैं, उनकी वाह वाह मात पिता व अनन्य बच्चे करते हैं। जो अपना टाइम वेस्ट करते हैं, पढ़ाई पर ध्यान नहीं देते, मात पिता को फॉलो नहीं करते, उन पर तरस पड़ता है, वे ऊंच पद पा नहीं सकते। उनकी सदा कंप्लेन रहती है कि हमारा योग नहीं लगता। गीत बजा है, धीरज धर मनवा, तेरे सुख के दिन आए की आए। धारणा के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, बाप के डायरेक्शन को अमल में लाना है, खान पान की पूरी परहेज रखनी है, याद में रहकर भोजन खाने का अभ्यास करना है। अगला पॉइंट, मात पिता की तरह सेवा करनी है, अपने बड़ों का रिगार्ड जरूर रखना है, रूहानी सोशल वर्कर बन सबको बाप का परिचय देना है। वरदान है, कल्याणकारी समय की स्मृति से अपने भविष्य को जानने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। कल्याणकारी समय की स्मृति से अपने भविष्य को जानने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। यदि आपसे कोई पूछे कि आपका भविष्य क्या है, तो बोलो हमको पता है बहुत अच्छा है, क्योंकि हम जानते हैं कि कल जो होगा वह बहुत अच्छा होगा, जो हो गया वो भी अच्छा, जो हो रहा है वह और अच्छा, और जो होने ही वाला है वह और बहुत अच्छा।
जो मास्टर त्रिकालदर्शी बच्चे हैं, उन्हें निश्चय रहता है कि कल्याणकारी समय है, बाप हमारा कल्याणकारी है और हम विश्व कल्याणकारी हैं, तो हमारा अकल्याण हो नहीं सकता। स्लोगन है, समाप्ति के समय को समीप लाना है तो संपूर्ण बनने का पुरुषार्थ करो। समाप्ति के समय को समीप लाना है तो संपूर्ण बनने का पुरुषार्थ करो। ओम शांति।